आज का ये वीडियो काफ़ी खास, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज इस वीडियो के माध्यम से बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जो आपका प्रीवियस ईयर एग्जाम्स जो था आपका jpsc और इसके पहले आपका सीजीएल के एग्जाम हो चुका था, तो उसमें ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो ये जो क्वेश्चंस है मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसका एक्सपेक्टेशंस काफ़ी बढ़ जाता है एग्जामिनेशंस में आने का। तो इस वीडियो में आप शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। झारखंड भारत का राज्य है, पूछ रहा है कि झारखंड भारत का कौन सा राज्य है, इसका उत्तर होगा अट्ठाईसवां राज्य है। झारखंड राज्य की उपराजधानी क्या है, जानते हैं आप लोग, दुमका। झारखंड राज्य का अक्षांशीय विस्तार है, ये जो टॉपिक थोड़ा ये याद करने वाला मुश्किल है। तो ये जो आपका बात कर रहे हैं झारखंड राज्य का अक्षांशीय विस्तार, ये आप देख लीजिएगा, इसको थोड़ा रटने वाला चीज़ है। इक्कीस डिग्री अंठावन मिनट दस सेकेंड से पच्चीस डिग्री उन्नीस मिनट पंद्रह सेकेंड, क्या है, इक्कीस डिग्री अंठावन मिनट दस सेकेंड से लेकर पच्चीस डिग्री उन्नीस मिनट पंद्रह सेकेंड, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि झारखंड राज्य का देशांतरीय विस्तार है तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट से सतासी डिग्री संतावन मिनट। उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर झारखंड राज्य का विस्तार है, पूछ रहा है कि उत्तर डायरेक्शन से लेकर दक्षिण तक झारखंड राज्य का विस्तार कितना है, तो इसका तीन सौ अस्सी किलोमीटर तक फैला हुआ है। पूर्व से लेकर पश्चिम दिशा की ओर झारखंड राज्य का विस्तार है चार सौ तिरसठ किलोमीटर। ये जो क्वेश्चन है ये रटने वाला है। क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड राज्य का भारत में स्थान है पंद्रहवां। क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर बात करें तो झारखंड का पोजीशन भारत में पंद्रहवां नंबर पे है, ठीक है। झारखंड राज्य का क्षेत्रफल है, झारखंड राज्य का यहाँ क्षेत्रफल पूछा गया तो कितना है, उनासी हजार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर, जिसे आप इंग्लिश में कह सकते हैं seventy nine thousand seven hundred fourteen square kilometre. Jharkhand राज्य का कुल क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का प्रतिशत है, मतलब कि वो है झारखंड राज्य का जो टोटल एरिया है भारत का टोटल एरिया का कितना परसेंट है, तो ये पूछ रहा है, इसका उत्तर होगा दो पॉइंट बयालीस परसेंट। झारखंड राज्य में अभी तक कुल कितने व्यक्ति मुख्यमंत्री पद पर आसीन हुए? छह व्यक्ति। झारखंड उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन। झारखंड राज्य में जिले हैं, ये तो काफी इजी क्वेश्चन है, झारखंड में चौबीस जिले हैं, आप लोग जानते ही होंगे। झारखंड राज्य में कुल कितनी संसदीय सीटें हैं? झारखंड राज्य में अगर लोकसभा की बात करें, सुनिए, संसदीय सॉरी संसदीय सीट में यहाँ बोल रहा है लोकसभा राज्यसभा मिलाकर, तो ये आपका बीस है। अब बात कर रहे हैं कि झारखंड में लोकसभा का कुल कितना सीट है? ये आपका चौदह होगा। झारखंड राज्य में कुल प्रखंडों की संख्या कितनी है? दो सौ तिरासी है। झारखंड राज्य में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई है। झारखंड राज्य में जो नेशनल हाईवे है उसका लंबाई पूछ रहा है इसका, तो इसका होगा चौंतीस सौ किलोमीटर। झारखंड राज्य निर्माण के समय झारखंड राज्य में कुल जिलों की संख्या कितनी थी? मतलब जिसमें झारखंड निर्माण हुआ था उसमें टोटल कितने जिले थे झारखंड में? अठारह होगा, अठारह जिले थे उसमें। झारखंड राज्य के किस प्रमंडल में सर्वाधिक जिले हैं? तो इसका होगा उत्तरी छोटा नागपुर। जानते हैं आप लोग, उत्तरी छोटा नागपुर, दक्षिण छोटा नागपुर, कोल्हान, पलामू प्रमंडल, संथाल परगना, ये सब चीजें। झारखंड राज्य का सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र है पश्चिमी सिंहभूम। जो तो आपका पश्चिमी सिंहभूम है ये झारखंड का सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र है। और झारखंड राज्य का सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र चतरा, चतरा याद रखिएगा, सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र चतरा है। और झारखंड राज्य में निवास करने वाली कुल अनुसूचित जनजातियों की संख्या है बत्तीस, मतलब कि झारखंड में टोटल बत्तीस अनुसूचित जनजाति निवास करते हैं। झारखंड राज्य का राजकीय पक्षी के कोयल जानते हैं। झारखंड राज्य का राजकीय पशु है हाथी, इसे आप लोग वाकिफ ही होंगे। झारखंड राज्य का राजकीय वृक्ष साल, क्योंकि साल बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, उसका संख्या काफ़ी ज़्यादा है झारखंड में, जिसे हम लोग सखुआ भी कहते हैं। झारखंड का राजकीय फूल कौन सा है? पलाश का फूल, गाँव की तरफ बोलते हैं इसको परसा गच्छा। झारखंड राज्य के उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? रांची में। रांची में आपका इस अवस्थित है झारखंड राज्य का उच्च न्यायालय। झारखंड राज्य के गठन के बाद कितने नए जिलों का गठन किया गया? जिसमें झारखंड राज्य स्थापित हुआ, मतलब गठन किया गया, उसमें कितने नए जिलों का गठन किया गया था? तो उसमें छह नए जिलों का गठन किया गया झारखंड निर्माण के साथ। झारखंड राज्य के लोगों में कितने जे का प्रयोग किया गया है? झारखंड राज्य में जो लोगो लिखा हुआ है उसमें कितना जे का यूज किया गया है? तो इसमें होगा चार। झारखंड राज्य की कुल जनसंख्या है कितने लिखा हुआ है यहाँ पर? तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हजार एक सौ चौंतीस, इतना आपका पॉपुलेशन है झारखंड राज्य का। अब अगला है झारखंड की दृष्टि से झारखंड का जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड का भारत में स्थान है चौदहवां, चौदहवां पोजीशन है झारखंड का भारत में अगर जनसंख्या की दृष्टि से देखें तो। झारखंड की जनसंख्या भारत की कुल जनसंख्या कितना परसेंट है? मतलब झारखंड का जनसंख्या है भारत का टोटल जनसंख्या का कितना परसेंटेज है? तो two point seven two percent. Jharkhand राज्य की कुल जनसंख्या में महिलाओं का परसेंटेज अड़तालीस पॉइंट अड़सठ। झारखंड की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति का प्रतिशत, देखिए पिछले जो ये इसमें था इसमें तो बत्तीस जनजातियां थी और इसमें पूछा गया आपका तैंतीस नंबर में कि टोटल जनसंख्या जो है आपका अनुसूचित जनजाति का वो कितना परसेंट है, तो ये पूछा आपका छब्बीस परसेंट। अब है अगला, झारखंड राज्य का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है रांची। रांची में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन निवास करता है झारखंड। वीडियो अगर आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और अगर आप लोग ये अच्छा लग रहा है तो एक लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर अगर नए हैं तो हमसे चैनल पर जुड़कर एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। झारखंड राज्य का न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला है लोहरदगा। लोहरदगा ऐसा जिला है जहां पर जनसंख्या बहुत कम है। झारखंड में दो हज़ार एक से ग्यारह के दौरान दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर अंकित किया गया, मतलब बाईस पॉइंट बयालीस। झारखंड राज्य का जनसंख्या घनत्व कितना गया, यहाँ जनसंख्या घनत्व पूछा गया तो ये आपका होगा चार सौ चौदह। झारखंड राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? धनबाद होगा इसका। झारखंड राज्य में लिंगानुपात कितना है? नौ सौ उनचास। अब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि झारखंड राज्य में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन है? सबसे ज्यादा लिंगानुपात जो है वो किस जिले में? ये पश्चिमी सिंहभूम होगा। झारखंड राज्य में न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? ये धनबाद होगा आपका। झारखंड राज्य में ग्रामीण लिंगानुपात कितना है? ये पूछा गया नौ सौ इकसठ है। झारखंड राज्य में शहरी लिंगानुपात कितना है? नौ सौ दस। बाकी हम आगे वीडियो में बात करेंगे। Thanks for watching this.